दुनिया में हर दिन हर वक्त नजाने कितने इतिहास बनते हैं, कुछ इतिहास बुला दिये जाते हैं, तो कुछ इतिहास हमारे दिमाग में इस तरहा छप जाते हैं, कि हम चाहे तो भी उसको दिमाग से नहीं निकाल पते हैं, आज हम ऐसे ही एक दिमाग को हिला देने वाले इ नुम्बर में एक बच्चे को जन्म देखकर पूरे मेडिकल हिस्ट्री को ही बदल के रख दिया। लीना मेडिना का जन्म 23 सितंबर 1923 में पेरु के टिक्रापो केस्ट्रो विरेना प्रवेंस में हुआ। पीता का नाम ट्यूबरियला मेडिना और मा का नाम विक्टोरिया लोसिया था। लीना नो पाय बेहन में से एक थी। जब लीना पात साल की थी तब उसका पेट असामने तोर पर बढ़ता देख उसके माता पेता ने चिंतित होकर उससे पिजकुस्तित एक अस्पताल ले जाने का फैसला किया। शुरुआत में लीना का पेट देखकर डोक्टर्स को लगा कि शायद लीना एक बड़े से ट्यूमर से जूज रही है। मगर बाद में डोक्टर्स ने जाज कर पता लगाया कि लीना साथ महीने प्रेगनेंट है। लीमा के एक स्पेस्यालिस्ट डोक्टर गेरार डोलोजाडा ने लीना की प्रेगनेंट सी की बात को कंफर्म किया। ये असाधरन सी कहानी अब चारो और चर्चा का विश्य बन गई थी। सभी यही सोच में थे कि कोई इतनी कम उम्र में गर्बदारन केसे कर सकता है। बात सुनने में आजीब जरूर थी, मगर सच थी। रिपोर्ट्स के मताबिक लीना जब प्रेगनेंट हुई, तब उसकी उम्र पाँच साल से कम रही होगी। क्योंकि जब उसने बच्चे को जन्म दिया, तब उसकी उम्र 5 साल, 7 महिने और 21 दिन थी। डोक्टर्स ने इस रेर मेडिकल कंडिशन को प्रिकोसेस प्रबर्टी बताया। इस कंडिशन में बच्चे का सरीर बहुत ही जल्द बदल कर एक वयोश्क जैसा हो जाता है। इस अन्यूजवल से कैस में सभी को बड़ी ही दिल्चस्पी थी। पेरू के एक पेपर लाक रोनिका में एक रिपोर्ट चपके सामने आई कि एक अमेरिकन फिल्म स्टूडियो उनकी तरब से 5000 डोलर की मदद करना चाहते थे। लेकिन बदले में वो इस पूरी कहानी को भी शूट करना चाहते थे। ऐसे ही और भी लोग ओफर्स लेकर सामने आये, मगर सभी को लीना के परिवार ने ठुकरा दिया। लीना की ये कहानी कभी सामने नहीं आपाती। मगर एक लेक में कहा गया है कि डोक्टर लोजाड ने साइंटिफिक डोक्यूमेंटेशन के लिए मेडिना की कुछ फिल्में बनाई थी। पेरू की नेशनल एकेडमी औफ मेडिसिन को संबोधित करते हुए उन्होंने ये फिल्में उन्हें दिखाई थी। बस यहीं से आगे जाकर लीना की कहानी सामने आप आई। चांच के छेस अपता बाद मेडिना ने सीजेरियन से एक बच्चे को जनम दिया। बाद में डोक्टर एडमंडो इसकोमल ने अपने रिपोर्ट में दर्ज किया कि मेडिना के माशिक चक्र आठ महिना की कम अम्र से नीमित सुरू हो चुके थे। मेडिना के बच्चे का वजन चनम के समय दो दसवलोव साथ किलोग्राम था। मेडिना ने उसका नाम अपने डोक्टर गिरार्डो के नाम पर गिरार्डो ही रखा। दस साल की उम्र तक लिना ने गिरार्डो की परोरिश उसकी बड़ी बहन के रूप में की। बाद में उसे बताया गया कि मेडिना ही उसकी माँ है। गिरार्डो एकदम स्वस्थ जन्मा था लेकिन 40 साल की उम्र में बोन मेरो की बिमारी से उसकी मृत्य हो गई मेडिना ने कभी गिरार्डो के पिता के बारे में नहीं बताया और नहीं उसने अपने प्रिगनेंसी के दोरान परिष्थितियों के बारे में कभी किसी को खुल कर कुछ बाते कही डॉक्टर इसकोमल के मताबिक शायद वो खुद भी अपने आप को तब नहीं जानती थी और शायद उसकी उम्र बहुत कम थी ये सब समझने के लिए लीना के पिता को चायल्ड शेक्शियोल अब्यूस के आरोप में गिरिफतार किया गया था मगर सबूतों के अभाव पर उसे जल्द ही रिहा कर दिया गया यू आवस्था में लीना ने डॉक्टर गेराड़ो के क्लिनिक में एज़ सेक्रेटरी काम किया डॉक्टर लोजाड़ा ने लीना और उसके बेटे गेराड़ो की शिक्षा में मदद की और बाद में लीना ने शादी कर ली साल 1938 में उसने दूसरे बच्चे को भी जन्म दिया खुशी की बात यह है कि लीना आज भी हमारे बीच मौजुद है आज वो 88 साल की हो गई है हाल ही में उसने रीयोटर्स को इंटर्वी देने से इंकार कर दिया जैसे उसने पिछले वर्षों में और पत्रकारों को ठुकराया था कई लोग आज भी इसको एक छलावा मानते है हमारी दुनिया काफी सारे अंसूलजे रहस्यों से भरी पड़ी है बात बस इतनी है कि आप उनमें से कितनी बातों को सच मानते है कितनों को नहीं आशा करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव और मज़ेदार लगी होगी तो चली मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविता अपना दियान रखे